दोस्तों आप देख रहे हैं आई टी एच पेलेस आपका अपना चैनल पूरी कवरेज अब तक की जवाइबान डेम की कितना बर चुका है गेट कितने खोले गए पूरा वीडियो जब गेट नहीं खुले ते तब से लेकर अब तक का वीडियो और अब गेट खोल भी दिये ग हैं तो नदी के बहावशेत्र से जो भी निचले इस तरके रहने वाले बाशन दे हैं वो दूर रहें और विशश नुवेदन किया है मच्वारे वाइकलों से गाडियों वालों से की पूल के उपर से भी गुजरें तुझा सावदाने से घुजरें और नदी के बहावशेत से दूर है जिला परशाशन जालोर परकपाली का धन्यवाद जो हमें पूरी जानकारी अपडेट दे रहा है और हम अपने चैनल के माध्यम से आपको पूरा बता रहे हैं कि देखिए इस तरह से अभी पानी बेहर रहे कर सवता ही बार आ रहा है जर्यवबांद डेम की बात करें हम तो लगजबग 13 से 14 गेट है और इसकी कुल भराव शमत्रा पैसक फिट बताई जाती है दोस्तों वीडियो में आप देख रहे हैं ये पानी बही बेकरबार आ रहा है सही बांद जो इसके पीछे बयांद बना हुआ है शुरोई पानी की आवक जाली है जिस कारण ये जोई बांद पूरा भरा हुआ है और मजबूरन अब गेट खुलने ही पड़ेंगे क्योंकि देखी आप किस परकार से गेट नहीं खुले हैं पूरी ब्राव शमता के साथ अब ये प्यारी कर रहा है परशाद से इसको खुलने की जोई बांद के गेट नहीं खुले हैं फिर भी बड़ा ही अदबूत मन महुक नजारा मुएं देखने को मिल रहा है तो पूरा कवरेज हमने अपने वीडियो के जरी आपको बताया है और पूरी कोशिस रहेगी आपको गेट खोल दिये जाए जब आपको पूरा नजारा द दख लगबख खोल दिये गए और यह देखे वीडियो के अंदर आप देख रहे हैं पानी पूरी वेग पूरी शमता के साथ नदी में आ रहा है तो नदी अब बहनी चलू हो चुकी है तो लोगों सभी विशेश निवेदने के कर्पिया कर जबाई नदी के कैस्मेंट एरि नक्षान हो सकता है निचली रेवास यह बस्ति आ अंछ परशाशनी नीवेदन किया है कि वह उनसे खाली करकर दूर चले जाए शुरुक्षित इस्तानों पर चले जाए दोस्तों यह था आज का हमारा जोई बांद का पूरा वीडियो दोस्तों में जरूर शेयर कीजेगा और चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं किसी और अगले वीडियो पर दोस्ते